Hello and welcome back everyone. दोस्तों आज है पाँच फरवरी दो हज़ार चौबीस। आज की इस वीडियो में डिस्कस करेंगे हम मार्केट से रिलेटेड कुछ चीज़ों की। पहले हम बात करेंगे आज मार्केट ने कैसा परफॉर्म किया और यहाँ से आगे मार्केट कहाँ जाती हुई दिख सकती है। उसके बाद हम बात करेंगे पीएसयू स्टॉक्स की। देखिए आज के सेशन में पीएसयू स्टॉक्स ने काफ़ी शानदार परफॉर्म किया है। कुछ एक स्टॉक्स हैं जो ट्रेडिंग के लिए भी आज मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा। कुछ एक स्टॉक्स हैं जो मुझे लग रहा है आप शायद ट्रेडिंग के लिए आप उनको मेरे हिसाब से आपको बाय करना चाहिए। और छोटी मोटी चीज़ें हैं जो मार्केट से रिलेटेड डिस्कस करेंगे। पेटीएम पे भी थोड़ी सी डिस्कशन कर लेंगे। तो चलिए फटाफट पहले बात कर लेते हैं। पहले तो पेटीएम का मुद्दा निपटा लेते हैं। देखिए पेटीएम में आज फिर से लोअर सर्किट लगा है, आज फिर से पेटीएम दस परसेंट गिरा है। ठीक है, कल के न्यूज़पेपर में न्यूज़ आई हुई थी कि भाई इनकी जो मैनेजमेंट है उन्होंने साफ साफ अपने एम्प्लॉयज़ को बोला है भाई तैयारी कर लो, जो भी अपने कस्टमर्स हैं उनको किसी थर्ड पार्टी पे, पेमेंट बैंक या एन बी एफ सी में ट्रांसफ़र करने के लिए। तो बेसिकली ये अपना बिजनेस अब किसी और को देने के तैयारी में है और पेटीएम जो है वो बीच में एक थर्ड पार्टी ऐप बनकर रह जाएगी। ये बहुत ही बहुत ही ज़्यादा नेगेटिव न्यूज़ है इस कंपनी के लिए। ऐसा लग रहा है शायद कंपनी ने हार मान ली है और इनको पता था कि भाई इन पे ये जो बैन लगा है ये शायद अब वापस नहीं होगा। ऐसा कहा जा रहा है कि भाई ये जो इरेगुलेटरीज जो ये कंपनी ने फेस करी है ये दो हज़ार अठारह से फेस कर रही है, तब से ये आर बी आई जो है इनको वार्निंग्स दे रहा था। एक खबर में बताया गया कि भाई इन्होंने इनका इनके ऑडिट में पाया गया इन्होंने एक ही पैन कार्ड पे एक हज़ार अकाउंट खोल रखे हैं। तो यहाँ पर मनी लॉन्ड्रिंग से रिलेटेड एक्टिविटीज़ हुई हैं, इस तरह की बातें चल रही है। और यहाँ जो बयान मैनेजमेंट ने दिया है, मैनेजमेंट एम्प्लॉयज़ को बता रही है कि भाई तैयारी कर लो, अपना जो सारा कस्टमर वस्टमर है वो किसी दूसरे बैंक को अब हम दे देंगे। यहाँ ऐसा मैनेजमेंट की बातों से लग रहा है कि भाई ये बैन शायद बहुत जल्दी नहीं हटेगा और ये जो अब पेटीएम का स्टॉक है ये इसी तरह आपको लोअर सर्किट में गिरता हुआ नज़र आएगा और शायद बहुत जल्दी आपको यहाँ पर कोई रिलीफ या रिस्पाइट देखने को ना मिले। तो बहुत पहले से बता रहा हूँ, जब से ये लिस्ट हुआ है हमेशा आपको बताया पेटीएम स्टॉक से और इसकी जैसी और जो भी कंपनीज हैं जो नए नए बड़े बड़े स्टार्टअप्स हैं जैसे पीबी फिनटेक, नायका, जोमेटो, सबसे आपने दूर रहना है। ये कंपनी अब अभी तो प्रॉफिट कमा नहीं रही, शायद पता नहीं आगे आने वाले कई सालों तक ना भी कमा पाएँ। तो ये हो गई हमारी पेटीएम पे डिस्कशन। अब बात करते हैं एक बार निफ्टी पर, उसके बाद हम चलेंगे आज के हमारे top performing sector P S U stocks पे बात करेंगे। देखिए निफ्टी आज थोड़ा बेयरिश रहा। फ्राइडे के सेशन में लाइफ टाइम हाई क्रिएट किया निफ्टी ने, लगभग बाईस हज़ार सौ दो सौ के आसपास गया और वहाँ से प्रॉफिट बुकिंग आई और सीधा सेल ऑफ आया।
तो अभी भी देखिए जो चार्ट पे पैटर्न बन रहा है वो बेयरिश नहीं है, अभी भी स्टॉक ये हमारा निफ्टी जो है वो एक अप ट्रेंड में है, यहाँ एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग ट्रेंड चल रहा है। ये जो एक करेक्शन है शायद यहाँ से ये बाय बैक कर ली जाएगी, शायद ये डिप बाय कर ली जाएगी और यहाँ से मार्केट आपको आगे ऊपर जाते हुए ही नजर आएगी। चलिए अब बात करते हैं आज के हमारे टॉप परफॉर्मिंग सेक्टर जो कि है पीएसयू स्टॉक्स में। देखिए पीएसयू स्टॉक्स में इस वक्त बहुत ही शानदार तेज़ी चल रही है। इस तरह की रैली भाई मैंने तो पिछले सात आठ साल में कभी भी किसी एक पर्टिकुलर कंपनी या एक पर्टिकुलर सेक्टर में नहीं देखी है। इस तरह की रैली मुझे याद है दो हज़ार दस ग्यारह बारह के आसपास से स्टार्ट हुई थी और दो हज़ार पंद्रह तक चली थी, और ये चली थी फार्मा सेक्टर में। उस टाइम फार्मा कंपनियों ने बहुत शानदार परफॉर्म किया था। उसके बाद भाई अब ये जो रैली आई है पीएसयू स्टॉक्स में, हर रोज रोज के भाई दस दस परसेंट, पाँच पाँच परसेंट, बीस बीस परसेंट रोज रोज बढ़ रहे हैं भाई, बिना कोई मतलब के, नीचे आने का नाम ही नहीं ले रहे। तो आज के जो हम टॉप परफॉर्मर पे अगर हम नज़र डालें तो सारे पीएसयू स्टॉक्स हैं। Coal India है, B H E L है, इंडियन ओवरसीज़ बैंक है, इंडियन बैंक है, UCO Bank है। तो भाई लोग इनको ऐसे खरीद रहे हैं जैसे कि भाई ये कंपनियां बहुत ज़्यादा सस्ते में मिल रही हैं या बहुत ज़्यादा अंडर वैल्यूड है अभी भी। नो डाउट ये जो कंपनियां थी पीएसयू स्टॉक्स थे बहुत ही ज़्यादा अंडर वैल्यूड थे आज से एक दो साल पहले। इतना इतना ज़्यादा डिविडेंड देते थे, दस दस बारह बारह परसेंट की तो सिर्फ डिविडेंड का ही रिटर्न था, था साल से। आपको याद होगा बहुत सारे पीएसयू स्टॉक्स मैंने आपको बाय करवाए थे, Coal India बाय करवाया था, NBCC बाय करवाया था, BPCL बाय करवाया था, और भी बहुत सारे स्टॉक्स थे, अब सारे तो क्या ही गिनवा पाऊंगा। तो अब बात करते हैं इनमें आपने करना क्या है, ठीक है। देखिए अगर आपने पीएसयू स्टॉक्स खरीदे थे और अभी भी होल्ड करे हुए हैं तो भाई बहुत ही कम ऐसा होता है कि रिटेलर इतने ज़्यादा अप मूव के बाद भी होल्ड करके बैठ जाए। रिटेल अभी भी होल्ड कर रहा होगा स्टॉक्स में। मैंने भी खरीदे थे लेकिन कुछ टाइम बाद प्रॉफिट्स बुक कर लिए। जो भी स्टॉक्स आपके साथ शेयर करता था मैंने भी खरीदे, प्रॉफिट्स बुक करे, जो भी टारगेट वगैरह मैं सोच के चलता था। इतनी ज़्यादा बड़ी तेज़ी आ जाएगी भाई, स्टॉक्स नॉन स्टॉप ऊपर ही जाते रहेंगे, ये मैंने सोचा नहीं था। अगर ऐसा पता होता तो डेफिनेटली मैं भी होल्ड करके बैठता। तो मैं भी भाई आपकी तरह एक रिटेलर हूँ। तो देखिए रिटेलर तो मोस्टली प्रॉफिट बुक करके निकल गए होंगे, लेकिन अभी भी अगर आप होल्ड करके बैठे हो तो भाई बैठे रहो। अगर आप में पेशेंस है, होल्ड कर सकते हो तो कर लो, प्रॉफिट बुक कर लोगे उसमें भी कोई बुराई नहीं है भाई, प्रॉफिट मिल रहा है। बहुत ज़्यादा ज़्यादा ऊपर जा चुके हैं यार, पाँच पाँच सात सात आठ आठ गुना भी हो गए हैं, दस दस गुना भी हो गए हैं, डबल तो ईजिली सारे ही स्टॉक्स हो गए हैं जितने भी पीएसयू स्टॉक्स हैं, ठीक है। अब यहाँ देखिए क्या होता है कि जब किसी एक सेक्टर में आग लगती है ना, स्टॉक मार्केट में जब भी कोई एक सेक्टर में आग लगती है, हर बार ऐसा होता है, कोई ना कोई एक ऐसा सेक्टर होता है जो पागल हो जाता है। जिस सेक्टर में आग लगती है स्टॉक्स बिना मतलब के बहुत ज़्यादा ऊपर जा रहे होते हैं, जो यूफोरिया का फेज होता है, उस टाइम आपको क्या करना होता है, ऐसा स्टॉक ढूंढ लो उस सेक्टर में जो अभी तक नहीं चला, नहीं चला तो समझ लो भाई वो भी चल सकता है। तो ये एक मैंने सर्च किया N S C P S P S C index, इसमें जो है सारी सरकारी कंपनीज़ के स्टॉक हैं, ये आप देख सकते हो।
GAIL, Container Corp, H A L, H P C L, Indian Oil, Indian Railways, L I C. ये एक ये इंडेक्स भी है C P S E, Nifty C P S E index. तो ये भी जो है ये सारे सरकारी कंपनी के स्टॉक हैं। आप इनमें से देख सकते हो, जो स्टॉक ना चलाओ वो आप बाय कर सकते हो। ऐसा ही एक स्टॉक मैंने आज ढूंढा है जो आप ट्रेडिंग के लिए जिसको बाय कर सकते हो, और स्टॉक का नाम है N I A C L, New India Assurance Company. ठीक है, क्या लॉजिक है, क्या देख के इसको बाय करने के लिए ट्रेडिंग के लिए बता रहा हूँ, वो भी डिस्कस कर लेते हैं। थोड़ा सा बड़े टाइम फ्रेम का चार्ट खोलूँ, देखिए यहाँ वन वीक का चार्ट खोला है मैंने इसका। ठीक है, ये आपको दिख रहा है इस स्टॉक का जो हाई है वो थ्री एटी फाइव है, जो इसने दो हज़ार अठारह उन्नीस में बनाया था। न्यू इंडिया अश्योरेंस स्टॉक की बात कर रहा हूँ, N I A C L. Three eighty five का इसने हाई बनाया था दो हज़ार अठारह उन्नीस में। वहाँ से गिरा गिर गिरा के दो तीन साल नीचे रहा, सौ रुपये के आसपास ट्रेड भी किया। अब भाई इसमें भी आग लग गई है, ये स्टॉक भी ऊपर उड़ना शुरू हो गया। क्यों उड़ रहा है भाई? क्योंकि ये भी एक पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज है, सरकारी कंपनी है। तो अभी आपको समझाया जिस सेक्टर में आग लगी हो उसमें जो स्टॉक ना बढ़ाओ तो वो भी फिर भागने की कोशिश करता है। ठीक है, अब इसमें देखिए पिछले कुछ दिनों से ही मूवमेंट आई है और मूवमेंट बहुत तेज़ है, शार्प है। एक सौ अड़तालीस से बढ़कर भाव दो सौ छियासठ हो गया। मुझे ऐसा लग रहा है ये आपको पकड़ने का मौका नहीं देगा और ये स्टॉक यहाँ से और तेज़ी से ऊपर निकलेगा। और कहाँ तक पहुँचेगा, ये जो इसका लेवल है प्रीवियस हाई का, इसको तो ट्राई कर सकता है ये, और क्या पता इसको अगर इस सेक्टर में ये जो तेज़ी चली आ रही है ये ऐसी चलती रही तो इसको भी तोड़ के ये ऊपर निकल जाएगा। यही हमने होता हुआ देखा अभी N B C C में और भी जितने भी सरकारी कंपनी, किसी का अब क्या ही नाम लूँ, सब में ही यही हुआ है। ठीक है, किसी में उम्मीद नहीं थी कि भाई स्टॉक ऊपर चले जाएंगे, इतने चले तो जाते हैं स्टॉक, लेकिन इतने कम टाइम में ऊपर चले जाएंगे ये हमने कभी सोचा नहीं था। अगर पता हो तो भाई सारे स्टॉक्स लेके हम बैठे रहेंगे और इस तरह की रैली को पूरा एनकैश कर पाएंगे, लेकिन आ, होल्ड कर पाना बहुत मुश्किल होता है, स्पेसिफिकली जब आप छोटे टाइम में काफ़ी अच्छा प्रॉफिट कमा लेते हो। यहाँ इसका चार्ट पैटर्न है, काफ़ी अच्छा बन रहा है। मेरे को ऐसा लग रहा है ये स्टॉक ऐसे कंटिन्यू ऊपर जाता रहेगा और रीज़न आपको बता दिया है, सरकारी कंपनी है, सभी सरकारी कंपनियाँ भाग रही हैं। तीन थ्री एटी फाइव के टारगेट के लिए आप बैठ सकते हो अगर आप इस स्टॉक को लोगे तो। हाँ, अब देखिए डेफिनेटली स्टॉक मोमेंटम में है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग मोमेंटम में है। ठीक है, जब स्टॉक मोमेंटम में होते हैं, बहुत स्टॉक मोमेंटम में होते, बड़े मोमेंटम में होते हैं, तो अगर गिरते हैं तो फिर वो गिरते भी तेज़ हैं। तो देखिए यहाँ आप ट्रेडिंग की पिक के अगर आप इसको बाय कर रहे हो तो एक स्टॉप लॉस भी बनता है। फिर आप स्टॉप लॉस क्या लेके चलना है उसको भी जान लो। स्टॉप लॉस बनेगा इसी स्विंग का लो जो कि है दो सौ आठ का, तो दो सौ छः सात रुपये का आप स्टॉप लॉस रख सकते हो। टू सिक्सटी सिक्स रुपीज़ का स्टॉक है, दो सौ छः सात रुपये के नीचे आता है तो आप इस स्टॉक में से एग्जिट कर देना, स्टॉप लॉस लगा लेना। देखिए लगभग साठ रुपये का रिस्क है अगर आप इस स्टॉक को बाय करते हो, साठ रुपये का रिस्क है तो उतने ही शेयर बाय करना जितने में आपको पेन ना होए कि भाई साठ रुपये के लॉस में अगर बेचना पड़ जाए तो। साठ रुपये का यहाँ स्टॉप लॉस है। बाय करना चाहो तो करंट प्राइस पे दो सौ छियासठ के आसपास कर सकते हो, टारगेट लेके चल सकते हो भाई तीन सौ पिचासी, क्या पता अगले कुछ दिनों में ही आपको दिखा दे।